hare krishna. सभी भक्तों का पुनः एक बार फिर से स्वागत है आज के इस श्रीमद् भागवत कथा रूप कार्यक्रम में।
हरे कृष्णा।
हम भगवान श्री वामन देव का अवतरण समझ रहे हैं और वामन देव का अवतरण हो चुका था। थोड़ा सा आज फिर से उस कथा को समझेंगे, फिर हम आगे बढ़ेंगे। तो अपने अपने इस ग्रंथराज श्रीमद् भागवत कथा रूप में आ, इस अध्याय को खोलिए जिसमें हम वामन देव के अवतरण को समझ रहे हैं। अध्याय सैंतीस है जो हमने संख्या हमने दी है, क्योंकि इस अध्याय में संख्या नहीं दी गई है, इस ग्रंथ में, इस पुस्तक में संख्या नहीं दी गई है, हमें देनी होती है। ठीक है, तो जैसा कि हम सब लोग जानते हैं, आ, देवता लोग जो हैं वो अपने स्थान को छोड़ करके भाग गए और उन्होंने अपने गुरुदेव से प्रार्थना की, गुरुदेव हम कैसे इस समस्या से बाहर निकल सकते हैं। तो उनके गुरुदेव ने बताया कि अभी सही समय नहीं है, तुम इंतजार करो और अभी कुछ समय के लिए अदृश्य अवस्था में रहो। ये सारी बात जो है इंद्र जाकर के अपनी माता अदिति को भी बताते हैं और अदिति को ये सारी जानकारी हो जाती है कि इंद्र का राज्य छीन लिया गया है। और इंद्र का राज्य किसने छीना था? बलि महाराज ने, बलि महाराज। ठीक है, तो अदिति बहुत परेशान होती है और उस परेशानी की अवस्था में वो अपने जब पति उनके ध्यान से वापस आते हैं, समाधि से वापस आते हैं, तो उनसे वो निवेदन करती है। पति भी पूछते हैं क्या हुआ, इतना क्यों आप नाराज से दिख रहे हो, दुखी क्यों लग रहे हो, अलग अलग रूप में पूछा, क्या तुम्हारे से धर्म के नियम सही पालन नहीं किए गए, क्या तुमने अतिथियों का सत्कार नहीं किया गया, इस प्रकार उन्होंने पूछा। और अंत में जो है अदिति जी कहती हैं कि आप तो सब कुछ जानते हैं और आपके होते हुए ऐसा कभी हो ही नहीं सकता कि मेरे से कोई नियम पालन ना हो। तो आ, जो असुर लोग हैं वो हमारे बेटों पर, देवताओं पर आक्रमण किए हैं और इस कारण से इंद्र का राज्य जो है छीन लिया गया है। तो आपसे निवेदन है कि अपने बेटे को राज्य वापस दिलवा दीजिए, उसका सिंहासन, उसकी संपत्ति उसको वापस दिलवा दीजिए। तब जो है आ, क्या नाम है इनका, कश्यप मुनि क्या उत्तर देते हैं? आप में से एक जना बताइए, कश्यप मुनि क्या कहते हैं? कश्यप मुनि क्या कहते हैं? एक जना कोई भी बताओ प्लीज।
उनको विष्णु भगवान की भक्ति करने के लिए कहते हैं।
यस, तो कुछ हाँ, पयोव्रत व्रत का जो पालन है उसको करने के लिए कहते हैं।
पयोव्रत करने को कही।
और अदिति जो है वो उस बात को स्वीकार कर लेती है। और कितने दिन के लिए पयोव्रत व्रत करना पड़ता है?
बारह दिन।
एक साल।
बारह दिन प्रभु।
तेरह दिन के लिए।
बारह दिन के लिए बारह दिन का व्रत पालन करना होता है, ठीक है।
प्रतिपदा से द्वादशी तक।
तो इस प्रकार जो है ये अ, अदिति जो है व्रत पालन करना शुरू करती हैं और व्रत व्रत पालन आदि जब उनका पूरा हो जाता है तब कौन प्रकट होता है?
भगवान
भगवान विष्णु चतुर्भुज रूप में।
यस, तो हमने कल देखा था, बहुत ही सुंदर बात कही गई थी कि अ, भगवान विष्णु कहते हैं, अदिति की प्रार्थनाएं सुनकर भगवान ने कहा कि हे देव जननी, मैं तुम्हारी हार्दिक इच्छाओं से भली भांति अवगत हूँ। मैं जानता हूँ कि तुम अपने पुत्रों के विषय में अत्यधिक चिंतित हो। तुम चाहती हो कि देवगण असुरों को पराजित करके अपने स्वर्ग लोकों को पुनः प्राप्त कर ले, जिससे तुम उनके साथ मेरी पूजा अर्चना कर सको। मैं यह जानता हूँ कि तुम युद्ध भूमि में असुरों का वध होने के पश्चात उनकी विधवाओं और विधवाओं को अपने मृतक पतियों पर शोक करते हुए देखना चाहती हो। तो विधवाओं को मृतक पतियों पर शोक करना देखना चाहती हो। कौन सी विधवाएं बनेगी, कौन से मृतक मृतक पति होंगे ये? यस,
असुर प्रभु जी।
असुर के मरने पर।
असुर। भगवान कह रहे हैं कि मैं तुम्हारी इच्छा से भली भांति परिचित हूँ, ठीक है। अब आगे भगवान ने एक और सुंदर बात कही कि परंतु मेरे मतानुसार इस समय असुरों के प्राय सारे नेता अजय हैं। वे सब उन ब्राह्मणों द्वारा संरक्षित हैं जिन पर सदैव भगवान की कृपा कायम रहती है। देखिए, जो क्षत्रिय होते हैं वो किसकी रक्षा करते हैं? पूरे समाज की रक्षा करते हैं। लेकिन उनके पास शस्त्र की शक्ति होती है, भुजाओं की शक्ति होती है, उससे भी अधिक शक्ति क्या किसकी होती है? मंत्रों की शक्ति। और मंत्रों की शक्ति कौन रखते हैं?
ब्राह्मण ब्राह्मण।
ब्राह्मण।
ब्राह्मण लोग रखते हैं। तो भगवान ने कहा कि देखो, अभी जो है असुर जो है ब्राह्मणों से आशीर्वाद प्राप्त किए हुए हैं और वो भी बहुत शक्तिशाली हैं। फिर भगवान क्या कहते हैं कि इसलिए उन्हें शक्ति द्वारा पराजित करने का प्रयास निश्चित ही विफल रहेगा और भावी समस्याओं को ही जन्म देगा। परंतु चूंकि मैं तुम्हारे पयोव्रत से संतुष्ट हुआ हूं और मेरी पूजा कभी भी व्यर्थ नहीं जाती, इसलिए मुझे तुम्हारी सहायता का कोई न कोई मार्ग अवश्य खोजना होगा। अगर तुमने मेरी पूजा की है तो व्यर्थ तो नहीं जाने देंगे और व्यर्थ जाती नहीं है। तो कभी भी आपसे भी, मेरे से भी, गलती से भी एक बार भी हरे कृष्ण निकला है, जाने अनजाने भी निकला है, तो उसका भी भगवान कंसिडर करते हैं, उसको भी भगवान ध्यान रखते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
हाँ, परंतु चूंकि मैं तुम्हारे पयोव्रत से संतुष्ट हुआ हूं और मेरी पूजा कभी भी व्यर्थ नहीं जाती, इसलिए मुझे तुम्हारी सहायता का कोई ना कोई मार्ग अवश्य खोजना होगा। कौन बोल रहा है कि सहायता के लिए मार्ग खोजना होगा? स्वयं भगवान।
कृष्ण भगवान।
तुमने अपने पुत्रों की रक्षार्थ अत्यंत सावधानी पूर्वक इस व्रत का पालन किया है। तुम्हारे इस व्रत तथा कश्यप मुनि के तपस्याओं के फलस्वरूप मैं तुम्हारा पुत्र बनकर प्रकट होऊंगा और तुम्हारे पुत्रों की रक्षा करूंगा। तो भगवान ने एक सॉल्यूशन दे दिया है, भगवान ने एक उपाय दे दिया है, भगवान ने एक अपने ही दिव्य मस्तिष्क से एक उपाय खोज करके बताया। वो उपाय ये है कि हे अदिति, मैं तुम्हारा पुत्र बनकर प्रकट होऊंगा और तुम्हारे पुत्रों की रक्षा करूंगा। मैं तुम्हारा पुत्र बनकर प्रकट होऊंगा और तुम्हारे पुत्रों की रक्षा करूंगा। समझ गए आप? समझ गए आप लोग? भगवान ने कहा मैं तुम्हारा पुत्र बनकर प्रकट होऊंगा और तुम्हारे पुत्रों की रक्षा करूंगा। कौन से पुत्रों की?
देवताओं।
सारे देवताओं के।
देवताओं रात देवताओं के।
सारे देवताओं की मैं रक्षा करूंगा। बहुत बढ़िया, धन्यवाद।
सारे देवताओं।
नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। जाओ और इस भावना से अपने पति की पूजा करो कि मैं उन्हीं के शरीर में विद्यमान हूं। ध्यान रहे, पूछे जाने पर भी यह रहस्य किसी के समक्ष उजागर न हो। क्या रहस्य था भावना साहू जी? पूछे जाने पर भी यह रहस्य न बताए।
कि भगवान उनके भगवान स्वयं उनके पुत्र बन के आएंगे।
यस, भगवान स्वयं उनके पुत्र बनकर के आएंगे।
अदिति के।
ये रहस्य किसी को उजागर ना हो, बताए नहीं। यदि किसी रहस्य को रहस्य ही रखा जाता है तो वह अवश्य ही सफल होता है। ये कल भी हमने चर्चा की थी और मधु पंडित प्रभु जी भी कई बार बताते हैं कि अगर कोई बात है, कुछ हमने मान लीजिए, जस्ट एग्जांपल बोल रहा हूँ, किसी बड़े व्यक्ति को आपने प्रपोजल दिया है मंदिर का कुछ डोनेशन के लिए कुछ, पर आप पहले ही ढिंडोरा पीट देते हैं, मैं तो उनसे मिलने जा रहा हूँ, मैं तो उनसे बात करने जा रहा हूँ, मेरी तो उनसे मीटिंग है, और आखिरकार मीटिंग असफल हो जाती है। ठीक है। यह कहकर भगवान विष्णु अंतर्ध्यान हो गए। भगवान से यह अतुलनीय वरदान प्राप्त करके अदिति फूली नहीं समा रही थी। इस विषय से, इस विषय, इस विचार से कि भगवान उनके उसके पुत्र बनकर अवतार लेंगे, अदिति अपने व्रत को सफल मानने लगी और श्रद्धा एवं भक्ति भाव से अपने पति के पास गई। ध्यानावस्था में स्थित कश्यप मुनि आसानी से देख पाए कि भगवान ने एक अंश, भगवान के एक अंश ने उनके शरीर में प्रवेश किया है। तत्पश्चात जिस प्रकार वायु लकड़ी के दो टुकड़ों के बीच घर्षण द्वारा अग्नि उत्पन्न करती है, उसी प्रकार कश्यप ने अपनी शक्ति को अदिति के गर्भ में स्थानांतरित किया। तो सबसे पहले भगवान कहाँ पर प्रवेश किए?
कश्यप मुनि के शरीर में अंश रूप।
हाँ, ये कल थोड़ा सा मिस हो गया था हाईलाइट करना कि सबसे पहले भगवान यहाँ पर बोल रहे हैं कि ब- कश्यप मुनि देख पाए, क्या देख पाए कि भगवान के एक अंश ने उनके शरीर में प्रवेश किया है। हम्म। और फिर जो है अ, कश्यप मुनि ने क्या किया, अपनी शक्ति को अदिति के गर्भ में स्थानांतरित किया। जब ब्रह्मा जी ने देखा कि स्वयं भगवान अदिति के गर्भ में हैं, तो वे वे वहां आकर उनकी स्तुति करने लगे। हे भगवान, आप समस्त चराचर प्राणियों के मूल पिता हैं और आप ही प्रजापतियों के पिता हैं। हे प्रभु, जिस प्रकार किसी जलाशय में डूब रहे व्यक्ति के लिए नौका ही एकमात्र आशा होती है, उसी प्रकार अपने स्वर्गीय पदों से गिरे देवताओं के लिए आप ही एकमात्र आश्रय हैं। आपके अलावा और कोई आश्रय नहीं है। जो स्वर्ग के पद से गिर गए हैं देवतागण, उनके लिए आप ही आश्रय हैं। और उदाहरण किसका दिया गया है? नौका। अगर कोई नौका किसी जलाशय में डूब, आ, कोई व्यक्ति जो है अगर कोई जलाशय में डूब रहे हैं तो क्या मदद करेगी उस समय में? कौन मदद करेगा?
नौका मदद करेगी।
नौका।
नौका।
हाँ, नौका मदद करेगी। बहुत बहुत धन्यवाद। तत्पश्चात भगवान विष्णु ने अपने चतुर्भुज रूप में अदिति के गर्भ में, गर्भ से, हाँ, तत्पश्चात भगवान विष्णु अपने चतुर्भुज रूप में अदिति के गर्भ से प्रकट हुए। अदिति के गर्भ में प्रवेश किसके माध्यम से किए? कश्यप मुनि के माध्यम से। और अब भगवान अदिति के गर्भ से प्रकट हुए। उन्होंने अपने हाथों में शंख, चक्र, गदा और पद्म धारण किया हुआ था। उनके पीत वस्त्र चमक रहे थे और उनके नेत्र खिले कमल की पंखुड़ियों के समान सुंदर थे। भगवान की अंग कांति श्यामल थी और उनका मुख कमल अत्यंत ही चित्ताकर्षक था। उनकी देह विभिन्न रत्नाभूषणों से सजी थी। उनके वक्षस्थल पर श्रीवत्स चिन्ह था और उनके गले में, गले से सुंदर सुगंधित फूलों की एक असाधारण सुंदर माला लहरा रही थी। पराग की खोज में मधुमक्खियों के झुंड उस माला के चारों ओर मंडरा रहे थे। तो ये भगवान की सुंदरता के बारे में बताया गया है। पर कितनी भुजाओं वाले भगवान हैं, कितनी भुजाओं में भगवान की सुंदरता का वर्णन किया गया है? इशारा करके बोलिए, बोल नहीं, इशारा करो, इशारा करो प्लीज, इशारा करो, थोड़ा कृपा करो मेरे ऊपर।
चार भुजाओं।
यस, इशारा। चार भुजा वाले रूप में शंख चक्र गदा पद्म धारण किया हुआ है। तो एक बार कृपया करके ऐसा रूप हो सकता है तो डिस्प्ले कीजिए। ये जो दर्शन दिए अदिति माता को भगवान ने।
शंख चक्र गदा पद्म धारण किए हुए हैं और पीत वस्त्र धारण किए हुए हैं और उनके नेत्र खिले कमल की पंखुड़ियों के समान सुंदर थे और भगवान के अंग कांति श्यामल थी, श्याम वर्ण के थे भगवान। और उनका कमल मुख अत्यंत ही चित्ताकर्षक था, चित्त को आकर्षित करने वाला भगवान का मुख। उनकी देह विभिन्न रत्नाभूषणों से सजी हुई थी। उनके वक्षस्थल पर श्रीवत्स श्रीवत्स का चिन्ह था और उनके गले से सुंदर सुगंधित फूलों की एक असाधारण सुंदर माला लहरा रही थी। पराग की खोज में मधुमक्खियों के झुंड उस माला की माला के चारों ओर मंडरा रहे थे। भावना जी, यस, तो कल हमने ये दर्शन किए थे, बहुत ही सुंदर दर्शन है, आप देख सकते हैं। अदिति माता को भगवान ये जो है दर्शन दे रहे हैं। और भगवान कहाँ से प्रकट कहाँ से हुए हैं बताएंगे हमारे सामने अचलाराम जी।
विग्रह रूप से।
अचलाराम जी, अचलाराम जी जिनका नाम है, बताइए भगवान कहाँ से प्रकट हुए?
प्रभु जी दो दिन क्लास में नहीं था प्रभु जी।
अभी पढ़ा मेरे प्रभु जी, हाथ जोड़ो आपको, अभी पढ़ा,
अभी नहीं मिल रहा वो आप वो।
जहाँ पढ़ रहे हैं वहीं पे लिखा हुआ है।
मैं बताऊं प्रभु जी?
रुकिए माता जी, यस इंदु सिन्हा माता जी,
अदिति माँ के गर्भ से।
यस अदिति माता के गर्भ से प्रकट हुए भगवान। ठीक है, देखिए इसलिए मैं कहता हूँ कि वीडियो ऑन करके बैठा करो, क्लास अटेंड करा करो। आप इधर उधर ध्यान जा रहा है आपका तो मैं वापस आपको लेके आ सकता हूँ, वापस फोकस करा सकता हूँ। इस कारण से मैं चाहता हूँ कि आप वीडियो ऑन करके क्लास अटेंड करें। बहुत सारे ऐसे लोग हैं क्लास में जिनका मैं नाम भी नहीं ले पा रहा हूँ, क्यों? कारण क्या है? कोई आ, आपस में बात ही नहीं हो रही है, चर्चा ही नहीं हो रही है, कोई प्रश्न उत्तर ही नहीं हो रहा है। मैं देख ही नहीं पा रहा हूँ कि आप सुन रहे हैं, नहीं सुन रहे, ध्यानपूर्वक सुन रहे हैं, कैसे सुन रहे हैं। इसलिए आप ध्यानपूर्वक सुने और वीडियो ऑन करके बैठे तो आपसे भी मैं बात कर पाऊंगा, आपका भी ध्यान जो है आकर्षित कर पाऊंगा भगवान की इस कथा में। भगवान के प्रकाश ने प्रजापति कश्यप के घर को पूरी तरह आलोकित कर दिया था और समस्त दिशाओं में तथा प्रत्येक व्यक्ति के हृदय में आनंद छा गया था। एक ही समय छहों ऋतुएं अपने अपने गुणों का प्रदर्शन करने लगी और भगवान के प्राकट्य का विचार करके समस्त ग्रह एवं नक्षत्र सर्वोत्तम मांगलिक स्थिति में स्थित हो गए। तो ऑटोमेटिकली जब भगवान कृष्ण रूप में भी आए थे तो सारे ग्रह, नक्षत्र, चंद्रमा सब जो है अपनी बेस्ट से जो बेस्ट स्थिति होती है, सर्वोत्तम मांगलिक स्थिति जो होती है, सर्वोत्तम भला करने वाली जो स्थिति होती है, उसमें स्थित हो गए। भगवान भाद्रपद महीने की द्वादशी के दिन अभिजित नक्षत्र के समय प्रकट हुए। भाद्रपद, अभी कौन सा महीना चल रहा है?
सावन।
सावन।
सावन के बाद कौन सा आएगा?
सावन सावन। भाद्रपद।
भाद्र।
तो भाद्रपद में जो हम देख पाएंगे कि वामन देव के अवतरण को हम सेलिब्रेट करते हैं। तो भगवान भाद्रपद महीने की द्वादशी के दिन अभिजित नक्षत्र में प्रकट हुए। इस दिन को विजयी द्वादशी के नाम से भी जाना जाता है। भगवान को प्रकट हुआ देख वहां एकत्रित देवगण उच्च स्वर में शंख, ढोल तथा अन्य वाद्य यंत्रों को बजाने लगे। अप्सराएं उल्लसित हो नृत्य करने लगी। गंधर्वगण समूह ज्ञान समूह गान करने लगे और ऋषि महर्षिगण, देवता, मनु, पितागण एवं अग्नि देवता भगवान की संतुष्टि हेतु उनकी स्तुति करने लगे। भगवान का यशोगान तथा नृत्य करते समय सिद्ध गणों, सुरपण सुरपण गणों तथा नाग गणों ने आकाश मार्ग से कश्यप मुनि के आश्रम पर इतने फूल बरसाए कि वह लगभग पूरा ढक गया। जब अदिति ने देखा कि भगवान अपनी अंतरंगा शक्ति द्वारा उसके गर्भ से प्रकट हुए हैं तो वह विस्मय और आनंद से भर उठी। हर्ष तथा आश्चर्य की मिली जुली भावनाओं से विभोर कश्यप मुनि बारंबार जय जय का उद्घोष करने लगे। उस समय अपने माता पिता की उपस्थिति में भगवान विष्णु ने उसी प्रकार वामन का रूप धारण कर लिया, जिस प्रकार रंगमंच की प्रस्तुति के पश्चात एक अभिनेता अपने वस्त्र बदलता है। भगवान ने अपने वस्त्र बदल दिए। पहले वो पहन रहे थे धोती और ऊपर पीताम्बरी और फिर उसके ऊपर एक नीलांबरी, और अब जो है भगवान ने एक सफेद धोती पहन ली है, राइट?
प्रभु जी लंगोट बोलते हैं।
पीताम्बर।
से वामन रूप में आ
क्या हुआ अभी?
बिल्कुल।
शरीर बदल दिया प्रभु जी।
चतुर्भुज में।
भगवान ने अपना का पूरा का पूरा रूप बदल दिया है। भगवान जो है चतुर्भुज रूप से कौन से रूप में आ गए हैं?
वामन रूप में।
वामन रूप।
वामन रूप में आ गए हैं, छोटा सा रूप धारण कर लिया है। तो आप सब लोग इस वामन रूप के दर्शन कीजिए। बहुत ही सुंदर ये दर्शन है। कश्यप मुनि और अदिति मैया और अन्य देवतागण भी आए हुए हैं। हाँ, हम दशावतार स्तोत्रम पढ़ते हैं। दशावतार स्तोत्रम किसने लिखा है? दशावतार स्तोत्रम किसने लिखा है?
hare krishna, बताइए दशावतार स्तोत्रम किसने लिखा है? Screen sharing off.
नहीं पता प्रभु जी।
दशावतार स्तोत्रम किसने लिखा? ये पता होना चाहिए ना। हम सब लोग भगवान के इन दस मूल अवतारों की चर्चा करते हैं और छह जो प्रश्न पूछे थे ऋषियों ने, उन छह ऋषियों ने जो प्रश्न पूछे थे, डिस्टर्ब कर देता हूँ बीच बीच में मैसेज करके।
जयदेव जी।
हाँ, जयदेव गोस्वामी, ठीक है।
जयदेव गोस्वामी।
तो जो अट्ठासी हजार ऋषि मुनि एकत्रित हुए थे नैमिषारण्य में, उन्होंने भी छह प्रश्न जो पूछे थे, उसमें से एक प्रश्न क्या था? आपके लीला अवतारों का वर्णन कीजिए, आपके लीला अवत-, भगवान के लीला अवतारों के बारे में वर्णन कीजिए, बताइए। तो लीला अवतारों में ये दस मुख्य अवतार हैं और उसमें इसका डिस्क्रिप्शन जो है जयदेव गोस्वामी जी ने दिया है। आज भी आप जगन्नाथपुरी या किसी भी भगवान श्री कृष्ण के मंदिर जाओगे, आपको राम जी के मंदिर, कृष्ण जी के मंदिर, आपको दशावतार लगभग मिल जाएगा। जगन्नाथपुरी भी जाएंगे तो दीवार पे दशावतार बने हुए हैं। और जगन्नाथपुरी में विशेष रूप से जयदेव गोस्वामी जी द्वारा रचित गीत गोविंद गाया जाता है। ये बहुत ही सुंदर दशावतार स्तोत्रम है। मैं रिक्वेस्ट करूंगा इसको डिस्प्ले करें दशावतार स्तोत्रम को, और उसमें वामन भगवान का जो श्लोक है वो डिस्प्ले करेंगे। ठीक है, तब तक हम आगे बढ़ते हैं। तो भगवान ने अब कौन सा रूप ले लिया है? चतुर्भुज रूप से एक छोटे से वामन रूप
वामन रूप
वामन रूप, वामन रूप।
ले लिया है, छोटा सा बौना रूप ले लिया है। ठीक है, और भगवान आए कहाँ से थे? अदिति के गर्भ से प्रकट हुए थे चतुर्भुज रूप में, सीधा, बहुत सारे आभूषण आदि सब कुछ लेकर के। क्या कोई बच्चा ऐसे पैदा हो सकता है? पॉसिबल है?
नहीं।
नहीं।
जी प्रभु जी।
माँ ने भी अगर कुछ पहना हुआ है गलती से, वो भी निकलवा देते, ये सब दूर करो भी। तो ये असाधारण प्रकट्य है भगवान का कि भगवान पूरे आभूषणों के साथ चतुर्भुज रूप में और पीताम्बर धारण किए हुए और अ, नीले कलर के उस रूप में प्रकट हुए भगवान, कौस्तुभमणि जो है वो धारण किए हुए, श्रीवत्स का चिन्ह लिए हुए भगवान प्रकट हुए हैं। और अब भगवान ने बिना कुछ समय गवाए, ऐसा कहा जा रहा है कि उस समय अपने माता पिता की उपस्थिति में भगवान विष्णु ने उसी प्रकार वामन का रूप धारण कर लिया जिस प्रकार रंगमंच पर प्रस्तुति के पश्चात एक अभिनेता अपने वस्त्र बदलता है। ठीक है, hare krishna. वस अभिनेता वस्त्र बदलने से क्या मतलब है?
जब कोई कलाकार स्टेज पर नाटक करता है उसके बाद अंदर जाके अपने वापस पुराने वस्त्र में आ जाता है।
वेश वेश बदल।
हाँ जी, क्या बोला?
वेश वेश बदलते हैं प्रभु जी।
धन्यवाद माता जी। जिस प्रकार कोई व्यक्ति जो है न- नाटक करने के लिए एक रूप धारण करता है, फिर बाद में वो वस्त्र आदि सब छोड़ करके दूसरे वस्त्र पहनता है, उसी प्रकार भगवान ने अपना पूरा रूप बदल दिया है। तो यहाँ पर हम जो है वामन भगवान का ये श्लोक पढ़ेंगे, पांचवें नंबर पर है। हम्म। अ, थोड़ा ठीक नहीं है, लेकिन फिर भी मैं बोलूंगा वो आप अच्छे से सुन के दोहरान करेंगे। मैं बोलूंगा उसको अच्छे से सुनना और उसको दोहरान करना, यहाँ थोड़ा सा ठीक नहीं है। छलयसि विक्रमणे बलिम अद्भुत वामन, छलयसि विक्रमणे बलिम अद्भुत वामन, पद नख नीर जनित जन पावन, पद नख नीर जनित जन पावन, केशव धृत वामन रूपा, जय जगदीश हरे, जय जगदीश हरे, जय जगदीश हरे। छलयसि विक्रमणे बलिमद्भुत वामन, पद नख नीर जनित जन पावन, केशव धृत वामन रूपा, जय जगदीश हरे, जय जगदीश हरे, जय जगदीश हरे। जय वामन देव, जय वामन देव, वामन देव जय वामन देव। निताई गौर हरि बोल, हरि बोल, हरि बोल, हरि बोल। जय श्री वामन भगवान की जय, श्री दशावतार स्तोत्रम की जय, श्रील जयदेव गोस्वामी की जय। ठीक है, तो हम आ, बहुत ही सुंदर बातें पढ़ रहे हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, भगवान ने एक रूप धारण।
प्रभु जी म्यूट।
प्रभु जी आप म्यूट हो गए हैं।
ओके। जब महर्षियों ने भगवान के इस अद्भुत रूप को देखा तो वे अत्यंत प्रसन्न हो गए। कश्यप मुनि की भूरी प्रशंसा करके उन्होंने भगवान के लिए जातकर्म संस्कार एवं अन्य संस्कारों को करना आरंभ किया। भगवान दुनिया के सामने क्या प्रस्तुत कर रहे हैं? उदाहरण प्रस्तुत कर रहे हैं। हाँ, सम जन्मनात् जायते शूद्र, बोलो जन्मनात् जायते शूद्र, बोलो छोटे छोटे श्लोक याद कर लो। जन्मनात् जायते शूद्र, जन्म से हर कोई व्यक्ति क्या होता है? शूद्र होता है, अज्ञानी होता है। संस्कारात् भवेत् द्विज, संस्कारात् भवेत् द्विज, संस्कार से वो क्या बनता है? द्विज, अर्थात उसका दो बार जन्म होता है। दो बार जन्म होने का मतलब पहला जन्म तो किससे होता है? माता पिता से। दूसरा जन्म किससे होता है रामावतार जी? पहला जन्म माता पिता से, दूसरा जन्म बोलिए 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 रामावतार जी, बताइए कुछ तो बताइए जल्दी से, माइक अनम्यूट करके बोलो। अरे बोल, नहीं बता रहे, माइक अनम्यूट नहीं हुआ है।
हाँ, गुरु से होता है प्रभु जी, गुरु जी से।
हाँ, दूसरा जन्म जो है गुरु पिता रूप में होते हैं और वेद जो है, शास्त्र जो है, माता रूप में होते हैं। तो जब फिर गुरु से द्वि-, दूसरा जन्म होता है, संस्कारात् भवेत् द्विज, द्विज बनता है, द्विज ट्वाइस बॉर्न। और, अ, फिर उसको एक और नाम दिया जाता है। जैसे आप सब लोगों की भी जब दीक्षा होगी तो आप सबको भी एक अच्छा नाम, एक आध्यात्मिक नाम दिया जाएगा। कितने लोग रेडी हैं उस आध्यात्मिक नाम को स्वीकार करने के लिए? हरि बोल। कुछ लोगों के हाथ खड़े नहीं है, क्या बात है, मालूम नहीं क्यों ऐसा है। ठीक है, तो, अ, जब महर्षियों ने भगवान के अद्भुत रूप को देखा तो वे अत्यंत प्रसन्न हो गए और कश्यप मुनि की भूरी प्रशंसा करके उन्होंने भगवान के लिए जातकर्म संस्कार एवं अन्य संस्कारों को करना आरंभ किया। यज्ञोपवीत संस्कार के समय सूर्य देव ने स्वयं भगवान को गायत्री मंत्र प्रदान किया और बृहस्पति ने उन्हें जनेऊ दिया। अच्छा, भगवान की उम्र क्या होगी लगभग जब प्रकट हुए तो भगवान? पहले तो छोटे से बच्चे होंगे, एक दिन के, दो दिन के, तीन दिन के, दूध, दूध पीने वाले।
जी नहीं, पांच वर्ष के थे प्रभु जी।
नए बच्चे के समान नहीं थे रुचिका माता जी, एक बड़े हुए बच्चे के समान थे, एक कुमार
पाँच बरस के थे।
Full five years.
अवस्था के आए हुए बच्चे के समान थे। ठीक है, हाँ माता जी, ठीक है माता जी, धन्यवाद।
Five years.
तो एक बड़े हुए बच्चे के समान थे और बहुत सारी चीजें अब हम आगे समझने वाले हैं कि इतने बड़े हो गए थे कि उनको यज्ञोपवीत संस्कार किया गया। उनको जो है आ, सूर्य गायत्री जो है, स्वयं भगवान सूर्य देव ने उनको गायत्री मंत्र प्रदान किया। आप में से कितने लोग इस बात को अच्छी तरह जानते हैं कि जो हाथ खड़ा करना प्लीज, शर्माना मत, जो वीडियो ऑफ करके बैठे वो भी कर देना हाथ खड़ा, मैं देख लूंगा, ऑफ वीडियो में देख लूंगा। <laughs> गायत्री मंत्र जो है वो गायत्री माता का मंत्र है। आप में से कितने लोग जानते थे इस बात को? गायत्री मंत्र जो है गायत्री माता का मंत्र है। आप में से कितने लोग इस बात को जानते थे? यस, ठीक है, बहुत अधिक मात्रा में लोग जानते हैं, अच्छी बात है। अब कृपया करके जो ये जानते थे इसको मिटा दीजिए। गायत्री मंत्र सूर्यदेव का मंत्र है। गायत्री मंत्र सूर्यदेव का मंत्र है, ये गायत्री माता का मंत्र नहीं है। तो गायत्री मंत्र को किसने दिया? स्वयं सूर्य भगवान ने दिया। याद रहेगा आज आपको? थोड़ा थोड़ा स्टाइल मारने के लिए किसी को प्रीच करते टाइम बोल दिया करो ऐसे स्टाइल मारते टाइम, अरे ज्यादा ही भक्ति कर, चल बता गायत्री मंत्र किसका है? बोले, गाय, गायत्री गायत्री माता का है और क्या। तो फिर आप क्या बोलोगे उसको?
अरे प्रभु जी, हाँ, इस मंदिर में हम गए हुए हैं, बॉम्बे में एक ही मंदिर है सिर्फ गायत्री का, वो दर्शन किए हुए हैं, मगर मतलब ये नहीं पता था कि सूर्य भगवान के होते हैं। सॉरी।
तो जब हम गायत्री मंत्र जप करते हैं, ओम भू भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यम भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्, ये सूर्य भगवान का मंत्र है। और इसमें भी सूर्य भगवान भी कौन से सूर्य भगवान हैं इसको भी थोड़ा क्लियर कर देते हैं। ये है सूर्य नारायण, जो भगवान के प्रतिनिधि हैं, जो भगवान के प्रतिनिधि हैं उनको हम आह्वान करते हैं। तो आज आप सबका होमवर्क है, अपनी आंखें खोल करके आज गायत्री मंत्र का अर्थ पढ़ना, ठीक है? गायत्री मंत्र का अर्थ पढ़ना आज, ये आपका होमवर्क है। अरे ये क्या हो गया यार, जिंदगी भर ओम भूर्भुवः स्वः बोलते थे और वो गायत्री मंत्र माता को याद करते थे जिसके हाथ में वेद है और वैसे बैठी हुई है, ये क्या हो गया आज? पहले भी क्लास में बता चुका हूँ, इसलिए मैंने पूछा था ये प्रश्न। तो आप कृपया करके ये रिसर्च करना।
तो आ, सूर्यदेव ने उनको गायत्री मंत्र दिया। किनको? भगवान को। कौन से भगवान को? जो चतुर्भुज रूप में वहां पर उपस्थित थे।
प्रभु जी
वामन वामन भगवान,
वामन देव
को दिया।
अच्छा, वामन देव को दिया। अच्छा, आप सब लोग जाग रहे हैं, क्या बात है, हरि बोल। मैंने समझा मेरे जैसे आप भी सो जाते क्लास देते देते सुनते सुनते। <laughs> ठीक है, बृहस्पति ने उन्हें जनेऊ दिया। ये फोटो डिस्प्ले कर दीजिए, उसमें सब कुछ है भगवान का, जो देखते जाइएगा आप। कश्यप ने भगवान को घास की बनी मेखला दी। मेखला क्या होती है?
कमर पट्टी, कमर के चारों ओर,
चोली,
हाँ, बताओ क्या होती है मेखला?
झोला झोला।
कमर के चारों ओर होती है कमर पट्टी वो।
प्रभु जी मेखला रस्सी होती है घास की बनी हुई।
ठीक है, उसको बोलेंगे करधनी, कमर के ऊपर बांधने की
पहनती है वो होती है कमर पे,
कमर पे।
करधनी।
कमर पे आसाम में ज्यादातर लेडीज वही पहनती हैं।
ठीक है, अच्छा जी, धन्यवाद।
मेखला ड्रेस कहलाती है आसाम की।
अरे वाह, बहुत बढ़िया, अच्छा ऑब्जर्वेशन है आपका,
We have been there, we have seen that Prabhu ji.
Very nice Prabhu ji, hare krishna. भूमि ने मृग छाल, भूमि देवी ने क्या दिया? मृग छाल, हिरण की छाल। चंद्रदेव ने उन्हें ब्रह्मदंड दिया। प्लीज दर्शन को डिस्प्ले कीजिए ना, उसमें देखिएगा ये सब कुछ। अदिति ने अपने
लतिका जी के पास है।
Bhavna ji, I'll just look for it. I don't have it at the moment. I'll just look.
Same दर्शन जो भी शेयर किए गए थे वो सेम दर्शन है। ब्रह्मा जी ने उन्हें एक कमंडलू दिया। आप लोग देख पा रहे हैं इनके हाथ में कमंडलू भगवान के?
जी प्रभु जी।
यस प्रभु।
ठीक है।
जी।
यज्ञोपवीत दी, उनको जो है कमर पे बा-, बांधने वाला बेल्ट दिया, उनको जो है, अ, चंद्रदेव ने जो है ब्रह्म दंड दिया।
कॉपी
दंड देख पा रहे हैं हाथ में डंडा? ठीक है।
यस प्रभु।
अदिति ने अपने पुत्र को कौ-, कौपिन दिया। कौपिन होता है एक लंगोट।
लंगोट,
लंगोट।
लंगोट तो हम सब लोग समझते हैं, और अगर मॉडर्न लोग बैठे इस क्लास में तो उनके लिए बोल देता हूँ, अंडरवियर दिया माता ने।
लंगोट।
ठीक है।
और स्वर्ग के अधिष्ठाता देव ने उन्हें एक छत्र प्रदान किया, जो छत्र देख सकते हैं आप। स्वर्ग के अधिष्ठाता देव कौन?
भगवान।
इंद्रदेव।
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 ब्रह्मा जी ने उन्हें एक कमंडलू दिया। सप्त ऋषियों ने कुश घास और सरस्वती देवी ने उन्हें रुद्राक्ष मोतियों की माला पहनाई।
हाँ।
कुबेर ने भगवान वामन को भिक्षा पात्र दिया।
भिक्षा
हाँ? भिक्षा पात्र जो यहाँ दिख नहीं रहा है वो नीचे की तरफ दिखेगा, नीचे दिख रहा है, नीचे,
प्रभु दिख रहा है, नीचे रखा हुआ है।
हाँ ठीक है। तो कुबेर ने उनको एक भिक्षा पात्र दिया। और भगवान शिव की भार्या पार्वती देवी ने उन्हें पहली दक्षिणा दी, पहला दान दिया।
पहले
शिव जी ने उन, अ, पार्वती मैया ने उनको पहला उस पात्र में दान दिया।
ध्यान।
इस प्रकार वहां प्रत्येक व्यक्ति से भेंट स्वीकार करने के पश्चात भगवान वामन ने अपने ब्रह्म तेज का प्रदर्शन किया। उनकी सुंदरता ने सभा में उपस्थित समस्त महर्षि तथा देवताओं के सौं-, सौंदर्य को फीका छोड़ दिया। तत्पश्चात भगवान वामन देव ने सुना कि बलि महाराज भृगुवंशी ब्राह्मणों के निर्देशानुसार अश्वमेध यज्ञ कर रहे हैं। बलि महाराज ने जीत तो लिया था स्वर्गगण, लेकिन फिर यज्ञ क्यों करना पड़ा? सुधा अग्रवाल माता जी, बलि महाराज ने इंद्र के लोक को जीत तो लिया था, फिर भी यज्ञ क्यों करना पड़ा?
क्योंकि उन्हें स्वर्ग का क्योंकि उन्हें इंद्र की पदवी लेनी थी प्रभु।
किसने बताया?
भावना गुप्ता।
मैंने सुधा अग्रवाल जी से पूछा था। धन्यवाद भावना माता जी। तो, अ, इंद्र जो है वो भृगुवंशी ब्राह्मणों के निर्देशानुसार अश्वमेध यज्ञ कर रहे थे। उन्होंने असुर राज बलि पर अपनी कृपा दिखाने का निश्चय किया। किसने निश्चय किया कृपा दिखाने का? बोलो, कोई भी बोल सकता है।
वामन भगवान।
वामन भगवान ने।
वामन देव ने।
ठीक है, अब आप में से कुछ लोग सोच सकते हैं, लेकिन आज के बाद भक्त बुन-, बुद्धि बना लेना। इधर देखो सभी लोग, आज के बाद कौन सी बुद्धि बना लेना? भक्त बुद्धि। भगवान जो कुछ भी कर रहे हैं मेरे साथ में, अगर मैं म-, नाम जप करना शुरू कर दिया हूं तो भगवान जो कुछ भी कर रहे हैं मेरे साथ में, ये मेरे ऊपर भगवान की कृपा है। समझ में आ रहा है आपको? आपको लग सकता है कि ये बुरा है, ये अच्छा नहीं हुआ, भगवान को ऐसा नहीं करना चाहिए था, लेकिन जो कुछ भी हो रहा है आप क्या कहेंगे? वो भगवान की कृपा है। बलि महाराज का सब कुछ छीन लिया जाएगा, लेकिन भगवान खुद क्या कह रहे हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है कि उन्होंने असुर राज बलि पर अपनी कृपा दिखाने का निश्चय किया। बलि महाराज नर्मदा नदी के उत्तरी तट पर स्थित भृगुकच्छ नामक स्थान पर यज्ञ कर रहे थे। भृगुकच्छ की ओर जाते समय भगवान के भार से प्रत्येक पग पर भूमि दबी जा रही थी। हाइट कितनी है? छोटी सी। भार पूरी दुनिया के भार को संभालते हैं। वो चल रहे थे तो भूमि दबी जा रही थी। जैसे ही याज्ञिक ब्राह्मणों ने दूर से आते भगवान वामन को देखा, वे उनके तेज को देखकर आश्चर्यचकित रह गए। वामन देव ने अपने तेज से बलि महाराज और समस्त ब्राह्मणों को निस्तेज कर दिया। कैसे वाम, वामन देव ने कैसे किया? अपने तेज से बलि महाराज और समस्त ब्राह्मणों को निस्तेज कर दिया। वे सब आपस में चर्चा करने लगे कि वह बौना बालक कहीं स्वयं सूर्यदेव, अग्नि अथवा सनत कुमार तो नहीं है। सनत कुमार कौन थे? मंजू गुप्ता माता जी।
प्रभु जी ब्रह्मा जी के पुत्र थे प्रभु जी।
हाँ, कितनी हाइट थी उनकी?
छोटे से थे प्रभु जी।
हाँ, तो बचपन से ही छोटे थे। तो वामन देव को सो देख करके क्या सोच रही है असुर राज, असुर लोग वगैरह, कहीं ये आ, वो सनत कुमार तो नहीं है, कहीं अग्निदेव तो नहीं है। अग्निदेव क्यों सोचा उन्होंने?
शरीर में तेज
प्रकाश, तेज प्रकाश होता था ना अग्नि के साथ।
यस, क्योंकि उनके शरीर से बहुत तेज प्रकट हो रहा था। सूर्यदेव, अग्निदेव अथवा सनत कुमार तो नहीं। जब वे भृगुवंशी ब्राह्मण ये तर्क वितर्क कर रहे थे तो उस समय भगवान वामन हाथ में दंड, छत्र, कमंडलू लेकर यज्ञ स्थली में प्रविष्ट हुए। जहां यज्ञ हो रहा था उस स्थान पर पहुंच गए। क्या क्या लेके गए? दंड, छत्र, कमंडलू। एक ब्राह्मण पुत्र के रूप में भगवान ने अपनी कमर पर मेखला बांधी हुई थी। उनके बाएं कंधे से होता हुआ जनेऊ उनके वक्ष स्थल पर शोभायमान था। उन्होंने अपनी कटी में मृगछाल लपेटी हुई थी और सिर पर जटाजूट बाल थे। जटाजूट समझ गए? जटा क्या होती है? जटा और शिखा में अंतर मालूम है किसी को? जटा और शिखा।
प्रभु जी, शिखा तो छोटी होती है और जटा आती है, वो बाल जो नहीं धोते बहुत दिनों तक बड़े वो चिपक जाते हैं और
शिखा पीछे।
अच्छा,
सख्त हो जाते हैं।
ठीक है।
जटा जटा जो होती है वो सारे बालों में होती है और शिखा जो होती है वो एक ही होती है सेंटर में।
छोटी होती।
ठीक है, धन्यवाद। मैंने समझा कोई उत्तर देखा। जट्टा जो है वो जोधपुर में रहती है और शिखा जो है चंडीगढ़ में रहती है। जटा क्या होती है? जब एक व्यक्ति पूरी तरह से अपने शरीर के रख रखाव से विरक्त हो जाता है और अपने बालों का भी ध्यान नहीं रखता, तो बाल आपस में गूंथ जाते हैं और धीरे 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 वो पूरे एकदम स्ट्रांग बन जाते हैं, फिर उनको कभी खोला खोलना भी संभव नहीं है, तो वो उसको बोलते हैं जटा। लेकिन भक्त लोग जटा नहीं रखते हैं। भक्त लोग क्या रखते हैं?
शिखा।
शिखा रखते
रखते हैं।
हैं।
जो आपने रखा है प्रभु जी।
हाँ माता जी, बिल्कुल माता जी, पर मैं भक्त नहीं हूँ, कोशिश कर रहा हूँ बनने की, ऐसे रख लिया है। ठीक है। भगवान के प्रभाव से स्वयं को तेजहीन जानकर सारे ब्राह्मण तुरंत अपने आसनों से उठ खड़े हुए और उनका यथोचित आदर सत्कार तथा प्रणाम करने लगे। है कौन ये? असुर को मदद करने वाले ब्राह्मण। ठीक है, भगवान को इस प्रकार देख करके, भगवान का तेज देख करके वो उनको प्रणाम किया और वो यथोचित आदर सत्कार के साथ खड़े हुए। भगवान को देखकर बलि महाराज अत्यंत प्रसन्न हो उठे। क्या भगवान को भगवान रूप में देखा था बलि महाराज ने? यहाँ पे लिखा हुआ भगवान को देखकर, भगवान को देखकर तो कोई भी खुश हो जाएगा, और किस रूप में देख रहे हैं?
ब्राह्मण रूप में।
हाँ, एक बौने ब्राह्मण के रूप में। तो भगवान को देखकर बलि महाराज अत्यंत प्रसन्न हो उठे। पूरी तरह पूरी तरह संतुष्ट मन से उन्होंने भगवान को आसन प्रदान किया और उनके चरण कमल धोकर उनकी पूजा की। चरण कमल धोकर के उनकी पूजा की। किन्होंने पूजा की?
बलि बलि महाराज ने।
महाराज ने।
प्रभु जी, भगवान चतुर्भुज रूप में क्यों नहीं जा सकते थे?
क्योंकि भगवान उनके साथ छल करना चाहते थे, उनके ऊपर अलग प्रकार से कृपा करना चाहते थे, उनका द्वारपाल बनना चाहते थे। इसलिए भगवान जो हैं, ऐसे तो हम कह सकते हैं कि भगवान कृष्ण रूप में ही हर अवतार में क्यों नहीं आए, वो अवतार ही विशेष हैं, इस विशेष कारण से लिया गया है। हाँ, फिर तो सीधा सीधा देवता कह लेते हैं, दानव लोग कह लेते हैं। पहले तो मोहिनी रूप में आए और जो है अमृत पिला दिया, अब सीधा आ गए अब चतुर्भुज रूप में। तो भगवान तो आकर के मार भी सकते थे सबको, असुरों को, लेकिन नहीं, अदिति ने जिस प्रकार से प्रार्थना की है उसको प्रति उत्तर में भगवान ने इस प्रकार का रूप धारण किया।
भगवान के प्रभाव, हाँ, भगवान के प्रभाव से स्वयं को तेजहीन मानकर सारे ब्राह्मण तुरंत अपने आसनों से उठ खड़े हुए और उनका यथोचित आदर सत्कार तथा प्रणाम प्रणाम करने लगे।
जी प्रभु जी।
भगवान को देखकर बलि महाराज अत्यंत प्रसन्न हो उठे। पूरी तरह संतुष्ट मन से उन्होंने भगवान को आसन प्रदान किया और उनके चरण कमल धोकर उनकी पूजा की। जिस प्रकार शिवजी अभी आपने दर्शन किए थे, बलि महाराज ने क्या किया है वामन रूप के, तो ये भगवान का आदर सत्कार कर रहे हैं कि ब्राह्मण का कर रहे हैं? बोलो।
तो ब्राह्मण का ब्राह्मण का कर रहे हैं।
ब्राह्मण। ब्राह्मण का प्रभु जी।
ब्राह्मण।
अभी लगभग एक महीना पहले एक परिवार में गया, मणिपुर या उधर का कुछ परिवार था, इधर ही गुड़गांव में रहते हैं।
ब्राह्मण का।
तो घर में एंटर हो रहे थे, आई थिंक एंटर कर गए थे, फिर वापस जो है घर वाले आए मिलने के लिए, प्रभु जी प्रभु जी ऐसे नहीं आते हमारे घर में। मैंने कहा अच्छा कैसे आते हैं, आप वापस बाहर जाइए। तो बाहर वापस लेके गए। फिर क्या किया उन्होंने, एक वो एक स्टूल रखा कुछ इस तरह से, फिर उसके ऊपर उसके अंदर परात या कुछ इस तरह से रखा या लोटा लेके खड़े थे, और क्या करने वाले थे,
चरण धोने वाले थे।
उन्होंने माते हम इस लायक नहीं हैं, कृपया करके हमें माफ करें। ये काम आप प्रभुपाद जी के लिए कर सकते हैं, हमारे जो बड़े प्रभु जी लोग आते हैं उनके लिए कर सकते हैं, हम इस लायक नहीं हैं। तो इस प्रकार से ये संस्कार है कि जो भी ब्राह्मण देवता घर में आते हैं, आजकल तो क्या सब कलयुग चल रहा है तो आपको मालूम है अलग अलग प्रकार के ब्राह्मण होते हैं। एक खैनी वाले ब्राह्मण होते हैं और एक पान वाले ब्राह्मण होते हैं, एक एक बिजनेसमैन ब्राह्मण होते हैं, अलग अलग ब्राह्मण हैं। एक चाय की टपरी चलाने वाले ब्राह्मण होते हैं, पंडित जी चाय वाले, एक होते हैं चोटी वाला मिठाई वाला। जोधपुर में तो ज्यादातर जो जोधपुर मिष्ठान भंडार चलाते हैं वो सारे के सारे ब्राह्मण हैं। ठीक है, तो हम बात कर रहे थे कि आ, वामन देव के अर्थात जो ब्राह्मण रूप में आए, जो एक बालक थे जिसने हाथ में कमंडलू दंड धारण कर रखा था और हाथ में छतरी थी, उनको बिठाया एक आसन के ऊपर और आ, बहुत ही सुंदर तरीके से यहाँ पे लिखा हुआ है कि जिस प्रकार शिवजी गंगा जल जो भगवान विष्णु के चरण कमलों से होकर बहता है वो भक्ति भाव से अपने सिर पर धारण करते हैं। आज के बाद याद रखना, क्या शिवजी ने गंगा को जटाओं में क्यों धारण किया?
भगवान के चरणों से निकली गंगा प्यारे।
बाह्य कारण क्या है? बाह्य कारण ये है कि उस वेग को कौन स्वीकार करता। आंतरिक कारण क्या है? भगवान का चरणामृत है। भगवान का चरणामृत मेरे सिर पर टच होगा, उससे बड़ा मेरा क्या सौभाग्य होगा, ये उनके मन में है। इस कारण से उन्होंने स्वीकार किया। ठीक है। तब भगवान को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा, हे ब्राह्मण देवता, आपके यहाँ आगमन से निश्चित ही मेरे पूर्वज संतुष्ट हुए होंगे। आज मेरा पूरा वंश पवित्र हो गया है। वस्तुतः हमें प्रतीत होता है कि मात्र आपकी उपस्थिति से हमारा यज्ञ पूरी तरह सफल हो गया है। आपके चरण कमलों का प्रक्षालन करके न केवल मैं अपने समस्त पाप कर्मों से मुक्त हुआ हूँ, अपितु आपके छोटे छोटे पद कमलों के स्पर्श से पूरी वसुंधरा भी आज स्वयं को पावन एवं सौभाग्यवती अनुभव कर रही है। वसुंधरा मतलब धरती, धरती भी अपने आप को जो है पावन और सौभाग्यवती मान रही है। और आपके चरण कमलों का प्रक्षालन करके न केवल मैं समस्त पाप कर्मों से मुक्त हुआ हूँ, अपितु आपके छोटे छोटे पद कमलों से ये धरती भी बहुत सौभाग्यवती हो गई है, पावन हो गई है। और कौन खुश हुए होंगे आपकी उपस्थिति को देखकर मेरे यज्ञ में?
मेरे पूर्वज।
पूर्वज प्रभु जी।
मेरे पूर्वज खुश हुए होंगे। इस प्रकार से ये बलि महाराज ने भगवान से कहा, हे ब्राह्मण पुत्र, ऐसा प्रतीत होता है कि आप यहाँ मुझसे कुछ मांगने आए हैं। आपके मन में जो भी अभिलाषा हो, अभिलाषा है, उसे निसंकोच कहिए। गाय, सोना, घर, खाद्य अथवा पेय पदार्थ, विवाह के लिए ब्राह्मण पुत्री, गांव, हाथी, घोड़े अथवा रथ, जो कुछ भी चाहिए कृपया मांग लीजिए। आप आए हो, हमारे यहाँ यज्ञ हो रहा है, अनुष्ठान हो रहा है, तो कुछ आप मांगने के लिए आए होंगे। आपको अगर शादी करने के लिए ब्राह्मणी चाहिए तो बोलिए, आपको धन संपत्ति चाहिए तो बोलिए, आपको गांव चाहिए तो बोलिए, हाथी घोड़े चाहिए तो बोलिए, खाने पीने के लिए कुछ वस्तुएं चाहिए तो बोलिए, गाय या सोना या घर चाहिए तो बोलिए। इतने सारे ऑफर रख दिए बलि महाराज ने, क्या चाहिए बोलो। लेकिन होता क्या देखिए, बलि महाराज के मधुर वचन को सुनकर भगवान वामन प्रसन्न थे। उनकी प्रशंसा करते हुए वे कहने लगे, हे राजन, आप ब्राह्मणों के मार्गदर्शन में कार्य करते हैं और सदैव अपने पितामह प्रहलाद महाराज की छत्र छाया में रहते हो, इसलिए निसंशय आप अत्यंत महान हैं।
भगवान वामन ने बलि महाराज की प्रशंसा की कि राजन, आप ब्राह्मणों के मार्गदर्शन में कार्य करते हो। हमें भी जीवन में किसके अंडर में कार्य करना है? गुरु के अंडर में, प्रमाणिक गुरु के निर्देशन में। और सदैव अपने पितामह प्रहलाद महाराज की छत्र छाया में रहते हो, इसलिए निसंशय आप अत्यंत महान हैं। मैं जानता हूं कि आज तक आपके वंश में ऐसे संकुचित अथवा कृपण मानसिकता वाले एक भी व्यक्ति ने जन्म नहीं लिया जिसने ब्राह्मणों को दान देने से मना किया हो अथवा युद्ध भूमि में किसी क्षत्रिय को चुनौती देकर किसी क्षत्रिय की चुनौती स्वीकार न की हो, और न ही तुम्हारे वंश में दान का वचन देने के बाद कोई अपने वचन से मुकरा है। तुम यस बहुत बड़े दानवीर हो, बहुत बड़ा दान देते हो, सही बात है। तुम्हारे वंश में कभी भी कोई दान की बात करके मुकरा नहीं है, हर कोई व्यक्ति दान देता है। और ये जो युद्ध भूमि में किसी क्षत्रिय को जो अगर चुनौती मिल गई है युद्ध की, वो भी वो स्वीकार कर लेते हैं। इस प्रकार से हम भी स्वीकार करते हैं, हम भी स्वीकार करते हैं। क्या बोल दिया मैंने? बोलो बोलो।
वामन देव ने सोचा।
अभी कौन बोल रहे हैं?
वामन
भगवान बोल रहे हैं।
भगवान बोल रहे हैं। तो भगवान कह रहे हैं कि और न ही तुम्हारे वंश में दान का वचन देने के बाद कोई भी अपने वचन से मुकरा है। एक बार बोल दिया तो दे देता है। अभी मुझे कुछ दान याद आने लग गया। एक बार एक व्यक्ति ने बोला था कि गुड़गांव मंदिर के लिए दो लिफ्ट दूंगा मैं, अभी तक दिया नहीं है, फोन करना पड़ेगा उसको। ठीक। हे वीर, हिरण्याक्ष का जन्म तुम्हारे ही वंश में हुआ। उसने बिना किसी की सहायता के समस्त दिशाओं को जीत लिया था। वराह रूप में भगवान विष्णु ने भीषण मुठभेड़ के बाद अत्यंत कठिनाई से उस पर विजय प्राप्त की थी। बाद में जब भगवान ने हिरण्याक्ष की असाधारण सूरवीरता पर विचार किया तो वे वास्तव में स्वयं को विजेता मानने का गर्व करने लगे। हिरण्याक्ष का वध किसने किया था?
भगवान वराह। वराह, भगवान वराह।
वराह अवतार भगवान।
वराह ठीक है। जब हिरण्यकश्यप ने अपने भाई की मृत्यु का समाचार सुना तो क्रोधवश वे प्रतिशोध लेने के लिए भगवान विष्णु के धाम पर जा पहुंचा। जब भगवान ने देखा कि हिरण्यकश्यप अपने हाथ में त्रिशूल लेकर आ रहा है तो वे विचार करने लगे, मैं जहां भी जाऊंगा हिरण्यकश्यपु उसी प्रकार मेरा पीछा करेगा, जिस प्रकार समस्त जीवों का पीछा सॉरी, जिस प्रकार मृत्यु समस्त जीवों का पीछा करती है, इसलिए अच्छा होगा कि मैं इसी के हृदय में छिप जाऊं। किसके हृदय में छिप जाऊं?
हिरण्यकश्यपु
यस, क्योंकि यह केवल बाहर ही देखता है, यह कभी भी मुझे अपने भीतर नहीं खोज पाएगा। यह विचार करके भगवान विष्णु हिरण्यकश्यपु के शरीर में प्रविष्ट हो गए, जो उस समय तीव्र गति सॉरी जो उस समय तीव्र गति से उनकी ओर दौड़ा चला आ रहा था। तो भगवान जो है, कौन किसके हृदय में छुप गया बताइए जल्दी से।
भगवान
वामन देव कहाँ से आगे भाई?
वामन कहाँ गए? भगवान छिप गए।
भगवान की विष्णु भगवान जी हिरण्यकश्यपु के।
वामन रूप में नहीं, कौन से रूप में?
विष्णु रूप में।
विष्णु रूप में।
विष्णु रूप में।
विष्णु रूप में। और कौन से अवतार में?
नरसिंह अवतार।
प्रभु जी।
नरसिंह अवतार।
नरसिंह अवतार बात चल रहा है मारने के
बारह रूप, बारह रूप में।
बारह अवतार।
बस ओके, धन्यवाद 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 धन्यवाद।
चतुर्भुज रूप में।
Okay, thank you. यहाँ बात क्या पढ़ी थी हमने कि हे वीर, हिरण्याक्ष का जन्म तुम्हारे ही वंश में हुआ है। उसे बिना किसी सहायता के समस्त देवताओं, उसने बिना किसी सहायता के समस्त देवताओं को, समस्त दिशाओं को जीत लिया था। वराह रूप में भगवान विष्णु ने वराह रूप में भगवान विष्णु ने भीषण मुठभेड़ के बाद अत्यंत कठिनाई से उस पर विजय प्राप्त की थी। किसके ऊपर? हिरण्याक्ष। तो हिरण्याक्ष की बात कंप्लीट हो गई। नेक्स्ट, बाद में जब भगवान ने हिरण्याक्ष की असाधारण सूरवीरता पर विचार किया तो वे वास्तव में स्वयं को विजेता मानने का गर्व करने लगे कि हिरण्याक्ष कितना शक्तिशाली था और उसको मैंने मार दिया। अब देखिए हिरण्याक्ष का चैप्टर पूरा। नेक्स्ट, जब हिरण्यकश्यप ने अपने भाई की मृत्यु का समाचार सुना तो क्रोधवश वे प्रतिशोध लेने के लिए भगवान विष्णु के धाम पर जा पहुंचा। भगवान जब भगवान ने देखा कि हिरण्यकश्यपु अपने हाथ में त्रिशूल लेकर आ रहा है तो वे विचार करने लगे, मैं जहां भी जाऊंगा हिरण्यकश्यपु उसी प्रकार मेरा पीछा करेगा जिस प्रकार मृत्यु जीवों का पीछा करती है। इसलिए अच्छा होगा कि मैं इसी के हृदय में छिप जाऊं।
यस भावना जी, कौन बोल रहा है कि मैं इसके हृदय में छिप जाऊं?
भगवान विष्णु।
भगवान विष्णु।
किसके हृदय में छिपने के लिए बोल रहे हैं?
हिरण्यकश्यप।
हिरण्यकशिपु।
क्योंकि भगवान ने क्या देखा कि भगवान ने देखा हिरण्यकश्यप अपने हाथ में त्रिशूल लेकर आ रहा है।
हिरण्यकशिपु।
तो वे विचार करने लगे, मैं जहां भी जाऊंगा हिरण्यकश्यप उसी प्रकार मेरा पीछा करेगा जिस प्रकार मृत्यु समस्त जीवों का पीछा करती है। इसलिए अच्छा होगा कि मैं इसी के हृदय में छिप जाऊं, क्योंकि यह केवल बाहर ही देखता है, यह कभी भी मुझे अपने भीतर नहीं खोज पाएगा। हिरण्यकश्यप कहाँ ढूंढ रहा है भगवान को? बाहर ढूंढ रहा है, अंदर नहीं ढूंढ पाएगा। यह विचार करके भगवान विष्णु हिरण्यकश्यप के शरीर में प्रविष्ट हो गए, जो उस समय तीव्र गति से उनकी ओर दौड़ के दौड़ चला आ रहा था।
अंदर।
ठीक है, समय क्या हो गया? तेरह। अभी और भी बहुत सारी बातें हैं, अभी भगवान और भी बोलने वाले हैं, तो इसको हम कल करेंगे। ठीक है, अगर यहाँ तक भगवान के बोलने से समाप्त हो जाता तो हम बाकी बचा वो कल करेंगे। अभी तीन पग धरती जो है मांगेंगे भगवान। ठीक है, hare krishna. कोई प्रश्न है?
प्रभु जी, गंगा जी शिव जी के जटाओं में क्यों आई?
बांके बिहारी की देख छटा, मेरा मन है गया लटा पटा। किसने प्रश्न पूछा है?
जी प्रभु जी।
प्रश्न किसने पूछा है?
अभिलेखा।
अच्छा, अभिलेखा माता जी, आप कहाँ रहते हैं?
अहमदाबाद।
अच्छा अच्छा, ठीक है, बहुत बढ़िया। माता जी अभी आएगा ये कथा, बट इससे पहले भी हम समझ चुके हैं कि जब वामन अवतार ने भगवान वामन अवतार में भगवान ने उस ब्रह्मांड की दीवार को तोड़ दिया, तो बाहर का जो जल था वो अंदर आने लगा, और जब अंदर आ रहा था तो भगवान के चरणों को धो के आ रहा था।
जी। जी।
तब जो है वो जो जो जल था वो गंगा कहलाया, वो भगवान का चरणामृत था, और वो पहले ऊपर के लोकों में ही था, नीचे के लोकों में नहीं था।
नहीं। जी।
तो एक सगर राजा हुआ है, और सगर राजा के साठ हजार पुत्र थे, और साठ हजार पुत्र जो हैं मारे गए थे। उनको जिंदा करने के लिए उनके वंश में वंश में और आगे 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 जाके पीढ़ी में आगे जाके आते हैं भगीरथ जी। तो भगीरथ जी जो हैं उनको मुक्ति दिलाने के लिए भगवान से प्रार्थना किए, तपस्या किए, तो उनको मालूम पड़ा कि गंगा मैया अगर धरती पर अवतरित हो जाए और जो गंगा सागर नामक कपिल मुनि का आश्रम है वहां पर अगर आ जाए गंगा, तो जो है इनकी मेरे पूर्वजों की मुक्ति हो जाएगी। तब जो है भगीरथ जी ने इतनी तपस्या की और गंगा मैया को जो है स्वर्ग से अवतरित करने के लिए निवेदन किया। लेकिन गंगा मैया अगर धरती पर उतरेगी तो क्या होगा?
प्रलय आ जाएगा, सारा डूब
जगह बाहर जाएंगे, तहस नहस हो जाएगा।
आ जाएगा, तो बहुत वेग अधिक था, उस वेग को कौन सहन करेगा? तो भगवान ने उनको बोला कि वेग शिवजी सहन करेंगे।
चल कर।
और दूसरा प्रश्न पूछा था कि गंगा मैया ने वेग का पहला प्रश्न पूछा था, मैं आ तो जाऊंगी, वेग कौन सहन करेगा? और गंगा मैया ने दूसरा प्रश्न पूछा था, मैं आऊंगी, लोग मेरे जल में स्नान करेंगे, सारा पाप मेरे जल में छोड़ के चले जाएंगे, तो मैं कैसे पाप से मुक्त होंगी? तब भगवान ने कहा था, जब शुद्ध भक्त आकर के आपके जल में स्नान करेंगे तो आप भी शुद्ध हो जाएंगे।
जी प्रभु जी, जी प्रभु जी।
धन्यवाद। हरे कृष्णा। किसी ने प्रश्न पूछा है, गंगा और यमुना में से श्रेष्ठ कौन है?
हरे कृष्णा प्रभु जी।
बहुत डिफिकल्ट प्रश्न है, बहुत डिफिकल्ट है, लेकिन उत्तर दे देते हैं। हाँ, दोनों ही परम कल्याणकारी हैं, लेकिन यमुना मैया अधिक भगवान के संगिनी है, ये उत्तर है। भगवान उसमें स्नान किए, भगवान उसमें खेले, भगवान ने उनको पटरानी के रूप में स्वीकार किया और भगवान के चरणों को उन्होंने स्पर्श किया। तो इसलिए गंगा मैया शिकायत करती है। क्या शिकायत करती है कि देखो आपने यमुना मैया में तो बहुत सारी लीलाएं की है, उनको पटरानी के रूप में स्वीकार किया है, उसमें स्नान भी किया है, मेरा क्या होगा? तो भगवान कहते हैं चिंता मत कर, मैं गौरांग रूप में आऊंगा, चैतन्य महाप्रभु के रूप में आऊंगा, आऊंगा और तुम मेरे पास में बहोगी और मैं तुम्हें स्नान करूंगा। मायापुर में कौन बहती है? गंगा। मेरा भजन लॉन्च होने वाला था, कब होगा मालूम नहीं। मायापुर जाने को जी चाहता है, गौरा गौरा गाने को जी चाहता है। जैसे वृंदावन में है ना, वृंदावन में यमुना है बहती, मायापुर में गंगा है बहती, गोता लगाने को जी चाहता है। अब फिर से आज मेरा ये प्रोजेक्ट पूरा नहीं होने वाला। क्यों? क्योंकि पहले ही बवाल कर दो, पूरा बोल दो, घोषणा कर दो, तो कुछ नहीं होने वाला। <laughs> हरे कृष्ण।
होगा प्रभु जी, होगा।
आपने रहस्य खोल दिया प्रभु जी।
ठीक है, अभी से रहस्य खोल दिया सब। एक साल तो ऐसे ही रहस्य में निकल गया था। <laughs> हरे कृष्णा। यस, माला जब शुरू करेंगे, किसी का कोई अगर प्रश्न है तो ठीक है। आप सभी से निवेदन, हाँ बोलिए।
हाँ प्रभु जी, प्रभु जी एक अनाउंसमेंट, एक अनाउंसमेंट,
कलकत्ता से मायापुरी कितनी दूर है प्रभु जी?
चार घंटे की दूरी पर।
एक अनाउंसमेंट कर दीजिए प्रभु जी कि वो मधु पंडित जी ने बताया कि वो सात दिन बाद कुछ सुप्रीम कोर्ट अपना निर्णय लेगी, तो अपन उसके लिए अभी से कुछ ना कुछ उसके लिए चैंटिंग करें सब जने मिलके।
चार घंटे।
रिकॉर्डिंग ऑफ कर सकते हैं।